हेलो दोस्तों में आपका स्वाधत है मैं पहल सर आपको आज 10th math complete course यानि कि हमारी 10th class का complete course करवा हुआ तो उसमें आपने हमारे अरेक वीडियो हर रोज डेली हमारे वीडियो देखने होगी आज हमारा टोपिक है trigonometry part 1 trigonometry को हम क्या बोलते हैं हिंदी में 3-cone-mithi क्या बोलते हैं 3-cone-mithi के अंदर हम क्या सीखे 3-cone-mithi नाम से पताता सा 3 मतलब 3-cone जिसके 3-cone हो तो उसके बारे में पढ़ेंगे 3-cone हमारे 3-cone क्योंते किसके ओते हैं 3-cone-mithi और 3-cone-mithi में ध्यान अखड़ा बच्चे right angle triangle का प्रियोग होता कौन से ट्रैंगल का right angle triangle यानि कि समकोन त्री बुझ का जब तक समकोन त्री बुझ ना हो तो हम trigonometry के नामों गया उसके बारे में जानकारी नहीं परात कर सकते हैं तो हमारे trigonometry में तीन बुझ यह कोन होते हैं ठीक है एक कोन हमारा कितने डीगरी आता है इसमें 90 इसको बोलते है समकोन त्री बुझ की तीन बुझ यह पहली बुझ को म सिरसलंब दूसरी बुझ हमारी आधार ए और तिसरी बुझ के करण यहां के को किसे लियागा बचे आधार जिसको इंग्रिस में क्या बोलते हैं बेस और बचे एल को सिरसलंब यानि की परपेंडिकुलर शिरसलंब बचे आप ने इन तिनों का नाम सुना है समकोन त्री बुझ में के करण ए आधार एल लंब तो इन तीनों से हम क्या ज्याद करेंगे इन त्री कोन मीत्ती के सभी नामों के बारे में जानकारी पराख करेंगे क्योंकि समकोन त्री बुझ से इनकी उत्पत्ती हुई है इनकी उत्पत्ती के लिए हमें केवल एक टेपल याद रखनी होगी जो हमारी टेबल है जिसको बोलते हमारी टेबल नंबर फर्स टेबल के बारे में बाद में बत जाता हूं कि तीन कोण मिति के वह कौन से नाम है जिनको हमें बार-बार याद करना होगा और याद रखना होगा उन नामों को हम इस प्रकार से एक्स्प्लेन करेंगे हमारा पहला नाम होगा क्या होगा तीगनों में तीगा फर्स नाम फर्स नेम जिसको क्या बोलेंगे हम साइन थीटा क्या बोलेंगे बच्चे साइन थीटा अब इलकुल ध्यान से देखेंगे पहला नाम होगा हमारा क्या साइन एंगल साइन थीटा इसरा नाम होगा क्या, tangent theta और fourth नाम होगा court theta, fifth हमारा नाम होगा secant theta और चटा नाम होगा बच्चे क्या, cosecant theta, इसको हिंदी में क्या बोलेंगे, sine theta, क्या बोलेंगे, sine theta, धिटा बच्चे कुछ भी हो सकता है, एयंगल x में y में z में किसी में वी हो सकता है इसको बोलेंगे coast theta क्या बोलेंगे coast theta ये नाम याद करने का मैं हिंदी में भी ऐसे लेगते हैं और इंग्यू फिर बिया इस से इंग्लिस बिह आधा this day क्या एचैनGM जेंट टैंजेंट त्षिट्ट इसको बोलते हैं को थिट्ट यह होगा हमारा चिंद फिट्ट इसको बोलेंगे go secant go secant thitta because से पहले हमारे छे नाम स्वेन में इन की नाम मैंने हिंदी में भी लग दिये और in English word ऑफल्व JAGG ये सण बोलते है निकर इसको time changer गोलते हैं इसको time साइन चैंजन्ट बोलते लेंकि साइन थिटा थिटा हमारा कुछ भी हो सकता लेकिन नाम होगे साइन कोच टैंजन्ट कोट सी करन ऑर को सी कई नाम इनको यही देंगे तो यह नाम हमने याद रखने बच्चे और अब इनकी उत्पत्ति कहां से हुई इनकी उत्पत्ति मतलब इनकी जनम देने वाले इनको समकोर्ण तरी बुच्त है इसके अंदर हम टेबल करेंगा इसको बो compressed trainings को मेरी पूरी दो टेबल कर वांतने हमारा पूरी घ्रिकरोम घ्रकम करेंगे फर्स टेबल है बच्छे, L, A, L, K, K, A, जिसको हम लिखेंगे क्या, L को लिखेंगे लाला, आम लाया, क्योंकि बच्छे आम का सीजन अभी लाया, कैसे ले क्या कच्छे कच्छे आम, क्यों ले क्या कच्छे ताकि खराब ना हो, इसको बोलेंगे, S sign Theta की विखेंगें, ये किसके बचे कोस की, ये किसके है, Tengen की और ये किसकी विखेंगे, को सी कैल यह जए नठाब आपको पता चल गया हुगा कि आम लाल कच्छे आम क्यों ले के आ, क्यों कि आम का सीजेन घ्रदी खराब हो जाते हैं इसको बने लाल कटका, क्या बहुते हैं लाल कखा लाल बटे कका, L-A-L-L-K-K-A कका, क्या वोते हैं लाल बटे कका, अब इन से कैसे मान फाइंड आउट करेंगे, पिल्कुल आसान इस केबल के बाद, पिल्कुल यासान त्रीके से पता लगा सकते हैं, जैसे बचे हमें पता कि लम बटे आधार, रिगनोमेटरी में लम बटे आधार करेंगे, तो किसकी वैलू आएगी, साइन थीटा की, बिल्कुल ध्यान से जेखेंगे, आधार बटे करन, जब आधार बटे करन करेंगे, तो किसकी वैलू आएगी, कोस थीटा की, और लम बटे आधार, करेंगे तो किसकी वैलू आएगी, टैंजेन थीटा की, अब किसी केंट ठीटागी और आदार बटे लंब हमारे किसकी वैल होगी कोड ठीटागी यह 6 कि 6 नाम बचे कहां से पैदा इनकी पती किससे समकोन तरी भूज से ठीक है और इस टेबल का प्रियोग करते हुए आसानी से पता लगा सकते ही कि हमारी साइन कोश टेजनेट कि पती लंबटे आदार आदार बटे करन करन बटे लंब इस तरह से इनकित पती हुई है अच्छी तरह से समझ रहे आगए होगी अब मैं आपको बताऊंगा किसी टेबल का प्रियोग करते हुए हम किस परकार साइन की कोश की टेंजनेट की वैलू घ्य सिकेंट है क्या होगा इसी परकार क्या करें हुँ को सिकेंट थिता है इसकी वैलू क्या होगी वन भाई घोस यह मैं कहां से लिग रहा हुँ बचो सिकेंट करेंगे साइन आएगा हमारा को सिकेंट थिता किसके बराबर होता पचेंट थिता और कोड थिता की वैलू क्या होती है वन भाई टेंजेंट थिता केवल इसी टेबल से हमने 6 फार्मूलों का और प्रियोग किया है चै के चै फार्मूले हमारे इस टेबल का प्रियोग से आगई और इसी टेबल से मैं पता चला कि साइन को स्टेंट और पोड की पत्ति कहां से आज हमने केवल ट्रिग्नोमेटरी के उन 6 पार्ट उन 6 नामों को याद किया बच्चे जिनके हमें जानकारी होनी जरूरी है और जो हमारे ट्रिग्नोमेटरी के हर स्टेब पर यूज होंगे तो उन 6 नामों के मैंने उन पत्ति बताए कि इनका जनम कहां से समकोंतरी बुच से मुझे आसा है कि आपको ये सभी 6 नाम अच्छी तरह से याद हो गए होंगी साथ में 6 नामों के पत्ति के साथ हमारी टेबल फर्ष्ट जिसको बोलते हैं सानी फर्ष्ट भी याद हो गए होगी तो मैं सभी बत्तों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपारे चैनल को आप जादा से जादा सस्क्राइब करें और लाइक करें, सेयर करें, धन्यवाद